So hey friends, I hope की सब अच्छा चल रहा है. सबको Happy New Year तो इस साल कई चीजे होने वाली है और Marvel का Face 5 भी और जिसकी पहली मुवी होगी Ant-Man and the Wasp Quantum Mania तो चलो उस पे कुछ बात करते हैं Ant-Man 3 के रिलीज होने के साथ. तात कुछ सवाल निकल कर आने लगे है कि क्या शैंची की Ten Rings और Miss Marvel की Bangal Ring में केंग की पावर है? चलो एक बार के लिए मान लें कि केंग को Multiverse को समाप्त करने या अपनी नई टाइमलाइन बनाने के लिए आवश्यक Marvel Mac Duffin मिलता है. देखा, जाए तो कॉमिक्स में, Marvel की 2010 की Secret War की घटना ने Marvel Comics Universe की सभी वास्तविक्ताओं को बड़े पैमाने पर घुसपैठ में नश्ट कर दिया. जबकि अलग-अलग वास्तविक्ताओं से बनी एक मिश्रित दुनिया एक खलनायक द्वारा बनाई गई थी, जिसने इस नई वास्तविक्ता पर कयामत के रूप में शासन किया था. जीवित नायकों को या तो इस नई वास्तविक्ता तक पहुचाया गया या अपने स्वयं के साधनों के माध्यम से वहां पहुचने में. अम्याब रहे और यहीं पर शेंगची और मिस मार्वल आ सकते हैं. यहां चलने वाला सिध्धान्त यहा है कि Ant-Man and the Wasp में द परिवर्तन करता है. जैसा कि केंग एक आयाम से दूसरे आयाम में उन्मूलन कर वह शक्ती केंग के लिए काम करती है, तो वह इन दोनों के लिए भी काम करती है. यहां अनुमान यहा है कि केंग समय और वास्तविक्ताओं के पार यात्रा की अपनी अस्थाई शक्तियों के जिस पूर्जा स्रोट का उप्योग करता है। वही शेंगची के 10 रिंग्स और मिस मार्वल की चूडी चैनलिंग कर रही हैं। यह समझाएगा कि क्यों शेंगची के 10 रिंग्स एक पोर्टल को डूसरे अंधेरे पोर्टल में खोलने में सक्षम थे। कमाला खान अपने विक्ताओं के बड़े पैमाने पर आक्रमन का कारण बनता है। टेन रिंग्स और मिस मार्वल की चूडी बैंगल थोड़ी अतिरिक अटकले हो सकती है कि ये बस्तुएं इंफिनिटी स्टोन्स की तरह उंगी और क्वान्टुम मेनिया की घटनाओं के सामने आने के बाद के इन ने उन्हें अपनी शक्ती का उप्योग करने के लिए कहा हो सकता है। इसी भी तरह से सट्टे बाजी का पैसा किसी भी मार्वल नायक पर है जो एक परिपत्र बैंड या नीली उर्जा का उत्पादन करता है सीक्रेट वार्स पी चितरत मुख्य अवेंजर्स में शेंच वाली हैं इसलिए उन दोनों के पास पहले से ही केम के बैटल वर्ड में एक प्रभावशाली दस्ते को लाने के लिए परियाप संबंध हैं। खैर वीडियो खत्म एंड जाते हुए वो लाज रंग का बटन दबा देना प्लीज।